अयोध्या में राम आ गए।
बरसों बीत जाते हैं इस तरह के गाना आने में। नहीं नहीं यार, मतलब भोजपुरी में इतने सारे सुपरस्टार या फिर बॉलीवुड में भी इतने सारे सुपरस्टार, लेकिन बरसों क्यों बीत जाते हैं इस तरह के गाना आने में, जानते हैं क्यों? अरे भाई, इस गाने को आप कहीं से भी छाट नहीं सकते हैं, चाहे वो कहानी हो इस गाने का, चाहे वो वीडियोग्राफी हो इस गाने का, और जो इसमें एक नया चीज है एआई टूल्स, भाई क्या लाजवाब है। मतलब आज तक आप लोगों ने एक फोटो, थोड़ा सा वीडियो, इतना कुछ देखा होगा एआई टूल्स के द्वारा, लेकिन इस गाने में जो एआई टूल्स का इस्तेमाल किया गया है वो पहली दफा इतना बेहतरीन और इतना लंबे ड्यूरेशन के लिए इस्तेमाल किया गया कि क्या ही बताएं। और गाने के हर एक शब्द को सुन के आपके मुंह से बस एक ही शब्द निकलेगा, जय सिया राम। बस एकदम मतलब भक्तिमय हो जाइएगा, राममय हो जाइएगा पवन सिंह के इस नए गाने को सुन के।
अयोध्या में राम आ गए।
बस नौवे घंटे तो हुआ है भाई इस गाने को आए हुए, और नौ घंटा में साढ़े चार लाख व्यू, जो कि आपको यूट्यूब पे कम दिखाता है कभी कभी। ट्रेंड कर रहा है गाना, रामलला पे ये गाना है और पवन सिंह के सुरीला आवाज में आप इस गाने को सुन रहे थे। और पवन सिंह के साथ साथ पायल देव, जो कि आप लोगों ने एक जोड़ी आज से पहले देखा होगा इस गाने में, और बस सेम जोड़ी इस गाने में भी है, अयोध्या राम आ गए। गाने का टाइटल कुछ इस तरीके से है। और गाना में खर्चा की बात किया जाए तो गाने में खर्चा एकदम ना बराबर हुआ है भाई। जो आर्टिस्ट, दोनों आर्टिस्ट जो है पवन सिंह, पायल देव, ये दोनों जो पैसे लिए होंगे लिए होंगे, बाकी तो सारा कुछ एनिमेशन से ही दिख रहा है, है ना, लेकिन एनिमेशन भी तगड़ा है। और भाई गाना के बारे में क्या ही बात करें, ये सब भक्ति में तो पवन सिंह अपना जो रंग बिखेरते हैं ना भाई, जो जलवा उनका कायम होता है कोई नहीं कर सकता है। मतलब बॉलीवुड के वहां पे कलाकार गा रही है, मतलब बॉलीवुड की सिंगर गा रही है वहां पे भाई, लेकिन हम उनको नहीं सुन रहे हैं। नहीं नहीं, हमको मतलब है सिर्फ पवन सिंह से कि पवन सिंह का आवाज जो भक्ति में एकदम भक्तिमय कर देता है, हमको उसको सुनना है। और सही बात है, एकदम भक्तिमय गाना पवन सिंह का एकदम मतलब दूसरे अंदाज में। आज तक आप लोगों ने बहुत ज्यादा पवन सिंह का भक्ति में भोजपुरी सॉन्ग सुना होगा, लेकिन ये जो गाना है ये पूरे वर्ल्ड लेवल के लिए है भाई। ये सिर्फ भोजपुरी तक के सीमित नहीं है, क्योंकि हमारे रामलला जो है वो भी तो भोजपुरी तक के सीमित नहीं है, वो पूरे संसार के लिए है। तो बस ये गाना भी पूरा जितना भी मतलब हिंदी लोग समझता होगा, बॉलीवुड, साउथ, भोजपुरी, मगही, हर एक लैंग्वेज के लिए, हमारे पूरे भारत के लिए ये पवन सिंह का गाना आया हुआ है, जो कि एकदम तगड़ा गाना है भाई। और इस भक्ति गाने को सुन के आप भी एकदम भक्तिमय हो जाइएगा। बाकी आपको गाना कैसा लगा वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, इस वीडियो को भी शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि भक्ति गाना है तो हर एक लोगों तक जाना चाहिए कि राम जी आ रहे हैं अयोध्या 22 तारीख को।
हर भगवान।